आप DMCA Page कैसे क्रिएट कर सकते हैं अपने वर्डप्रेस के अंदर और ब्लॉगर के अंदर, और ये करना बहुत ज़रूरी है स्पेशली मेरे उन भाइयों के लिए जो सॉफ्टवेयर, MP3, movie या इस तरह की कोई भी अपनी वेबसाइट क्रिएट कर चुके हैं। दूसरा पॉइंट कि आपको अनलिमिटेड फ्री स्टोरेज कैसे मिलेगी। जैसे Google Drive, One Drive, Dropbox, इस तरह की जो स्टोरेज होती है फ्रेंड्स, इन सब में लिमिटेशन होती है। किसी में पंद्रह जीबी, किसी में पाँच जीबी, किसी में दो जीबी। अगर आपके डेटा बहुत ज़्यादा है और उसे आप स्टोर करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स ये चीज़ आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाली है। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो फ्रेंड्स आपको कभी भी मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी और आपको पता ही नहीं लगेगा कि मैंने नया वीडियो कब अपलोड करा है। हो सकता है आपसे कोई वीडियो मिस हो जाए। एनीवेज, चलते अपने टॉपिक की तरफ। डीएमसीए का नोटिस आपको कभी-कभी ईमेल के थ्रू आता होगा। अगर आप अपनी वेबसाइट के अंदर ही डीएमसीए का एक पेज बना देंगे तो फ्रेंड्स उसके अंदर सामने वाला नोटिस देने से पहले बहुत क्लियर हो जाएगा कि इसको नोटिस दिया जाए या ना दिया जाए। इसका भी मैं आपको बताऊंगा कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं। अब आप उस पेज को वर्डप्रेस में क्रिएट करें या ब्लॉगर में, कहीं पे भी क्रिएट कर सकते हैं। एग्जाम्पल मैं आपको ब्लॉगर के अंदर ही दिखा देता हूँ, दोनों का तरीका सेम ही है। ब्लॉगर के डैशबोर्ड में आएंगे, अगर आप वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में भी जाएंगे तो वहां पे भी आपको पेजेस की ऑप्शन मिलेगी। पेजेस के ऊपर क्लिक करेंगे, न्यू पेज के ऊपर क्लिक करेंगे और टाइटल में आपने सिर्फ डीएमसीए लिखना है और उसके बाद यहाँ से कंपोज व्यू को आप सिलेक्ट करेंगे। यहाँ से मैं आपको पूरा का पूरा फॉर्मेट दे दूंगा, आपने जस्ट इसे कॉपी करना है और एक चीज का ध्यान रखना है, यहाँ पे लिखा है email at Gmail dot com, यहाँ पे आपको अपना ईमेल डालना है जिसमें जो भी आपको डीएमसीए का नोटिस देना चाहता है वो इस ईमेल आईडी में दे। वो ईमेल आईडी कोई भी हो सकता है, एग्जाम्पल के लिए मैंने सिर्फ जीमेल लिखा है। इसके अंदर अगर आप चेंजेस करना चाहते हैं तो जरूर चेंज करें। उसके बाद यहाँ पे जाके आपने इसे पेस्ट कर देना है और वर्डप्रेस में भी सेम आप ऐसे ही करेंगे। उसके बाद अपने पेज को आप पब्लिश करेंगे। पब्लिश करने के बाद मैं व्यू पे क्लिक करके दिखा देता हूँ किस तरह का दिखाई देगा। आप देखेंगे डीएमसीए का आपने पेज क्रिएट कर लिया और इस टाइप का वो दिखाई देगा। फॉन्ट साइज वो आपके टेम्पलेट के अकॉर्डिंगली ले लेगा। और यहाँ से फिर से आपको लेआउट में क्लिक करना है, मेन मेन्यू में जाएंगे और यहाँ से फ्रेंड्स आपको फिर से मेन्यू के अंदर डीएमसीए लिखना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने पेज का लिंक देना है। जो भी आपने पेज क्रिएट करा है उसके लिंक को आप कॉपी करोगे, नीचे आपने इसे पेस्ट करना है और ऐड लिंक के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ से मैं इसको बिल्कुल लास्ट कर दूंगा और सेव के ऊपर मैंने क्लिक करा। अब वापस यहाँ से मैं अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करूंगा तो आप देखेंगे डीएमसीए का पेज मेरा क्रिएट हो गया। अभी मैं एसईओ ज्ञान के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ और अब डीएमसीए के ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ से मेरा ये पेज परफेक्टली फाइन है। और जो भाई मेरे वर्डप्रेस यूज करते हैं उनके लिए भी ये बिल्कुल सेम है। ये अभी आपको कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा, मैं अभी थोड़ी देर में बताऊंगा। अब मैं आपको बताऊंगा कि अब आप अनलिमिटेड स्टोरेज कहाँ से और कैसे आप ले सकते हैं। और फ्रेंड्स आपको एक अकाउंट में फाइव टीबी की स्टोरेज मिलेगी। फाइव टीबी बहुत ज्यादा होता है और मैंने अभी तक उस वेबसाइट के अंदर अपने पांच अकाउंट क्रिएट कर लिए, तो आप सोच सकते हैं मेरे पास पच्चीस टीबी स्टोरेज है इस समय। और आप अकाउंट क्रिएट करते रहे करते रहे आपको फाइव टीबी मिलता रहेगा और इस तरह से आप एक अनलिमिटेड स्टोरेज के भगवान हो जाएंगे। <laughs> एनीवेज, ये एक मजाक था। आप वहां पे अपने डेटा को अपलोड कर सकते हैं, पर मैं एक चीज आपको जरूर बोलना चाहता हूँ, आप कभी भी अपनी पर्सनल फाइल्स को, मतलब अपने फैमिली की फोटोग्राफ्स होती है, कुछ पर्सनल फोटोग्राफ्स होती है, उनको अपलोड ना करें। म्यूजिक, MP3, videos या फिर पीडीएफ फाइल, कुछ भी ऐसी चीजें होती है आप उसे ही अपलोड करें। ये चीजें ऑनलाइन होती है फ्रेंड्स, मैं इतना ट्रस्ट नहीं करता, बाकी डिपेंड करता है, अगर आप करना चाहे तो कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे ट्रेन बीट, ये एक ऐसी वेबसाइट है जो आपको 5000 जीबी फ्री देती है एक अकाउंट पे। और जैसे मैंने आपको बताया कि मैं ऑलरेडी 5 अकाउंट इस पे क्रिएट कर चुका हूँ। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद ये एक छोटा सा फॉर्म आएगा जिसमें आपको अपना first name, last name, email ID और पासवर्ड। पासवर्ड कभी भी आप अपना ईमेल आईडी वाला सेम बिल्कुल ना डालें, ये हर वीडियो में मैं अपने बोलता हूँ। उसके बाद कंट्री सिलेक्ट करनी है, I agree के ऊपर क्लिक करेंगे और I am not a robot के ऊपर आपने क्लिक करना है। और उसके बाद क्रिएट एन अकाउंट के ऊपर आप क्लिक करेंगे। एरो के ऊपर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे 5 TB मेंशन है और मेरा ईमेल आईडी यहाँ पे शो कर रहा है। इसी तरह से अकाउंट क्रिएट करते रहे और 5 TB लेते रहे। अब इसके अंदर फाइल कैसे अपलोड करेंगे, फोल्डर कैसे क्रिएट करेंगे, शेयरेबल लिंक कैसे बनाएंगे, अब मैं आपको वो बताता हूँ। फर्स्ट ऑप्शन आप देख रहे हैं फोल्डर की, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे नाम देना है और डिस्क्रिप्शन देनी है। नाम आप कोई भी दे सकते हैं, डिस्क्रिप्शन इतनी जरूरी नहीं है, मैंने ऐसे ही रैंडमली कुछ लिख दिया और क्रिएट के ऊपर मैंने क्लिक करा। अब यहाँ पर आप देखेंगे फ्रेंड्स ये पब्लिक है, अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो ये प्राइवेट हो जाएगा और फिर से मैंने क्लिक करा ये पब्लिक हो गया। और इसके बाद आप ये जो गियर आइकन देख रहे हैं इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से शेयरेबल लिंक मिल जाएगा, मूव कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, रीनेम कर सकते हैं और उसके बाद भी फ्रेंड्स आपको यहाँ पे शेयर की ऑप्शन मिलेगी। अब हम इस फोल्डर को ओपन करेंगे। फोल्डर को ओपन करने के बाद यहाँ पर सेकंड ऑप्शन है अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अपनी किसी भी फाइल को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और आप नीचे देख रहे हैं मेरी अपलोडिंग खत्म हो गई। और यहाँ से भी फ्रेंड्स आपको बहुत ऑप्शन मिलने वाली है, पब्लिक तो ऑलरेडी है ही। अब यहाँ पे अगर आप पासवर्ड लगाना चाहते हैं तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना एंटर पासवर्ड लिखेंगे तो ये फाइल प्रोटेक्टेड हो जाएगी। पर अभी मैं यहाँ पासवर्ड नहीं लगा रहा, पर पासवर्ड अगर आप लगाना चाहते हैं तो पासवर्ड लगा के आपने सेव के ऊपर क्लिक करना है। और उसके बाद ये डायरेक्ट डाउनलोड का बटन है, ये हमारे किसी काम का नहीं है क्योंकि इसके लिए अकाउंट को अपग्रेड करना पड़ेगा, तो इसको हम छोड़ देते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको एक गियर आइकन दिख रहा है, जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे वही आपको ऑप्शन मिलेगी शेयरेबल की, आप इसके ऊपर क्लिक कर सकते हैं। अगर आपकी फाइल आपसे डिलीट हो गई और उसका बैकअप लेना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं, नहीं तो लिंक के थ्रू भी कर सकते हैं। मूव, डिलीट, रीनेम, ओवरराइट, ये सब सिंपल है, पर आपको एक चीज का ध्यान इसमें जरूर रखना है। जब भी आप अपनी फाइल को यहाँ से डिलीट करेंगे तो फ्रेंड्स उसे आप रिकवर नहीं कर पाएंगे। मैं आपको करके दिखा देता हूँ। आप देखेंगे मैं फाइल डिलीट कर चुका हूँ, ट्रैश में गया और यहाँ से अगर मैं रिकवर करने की कोशिश भी करूंगा तो मुझे फिर से ये अपग्रेड करने के लिए बोलेगा। तो इस चीज का आपने खास ध्यान रखना है, जिस फाइल को आपने डिलीट करना है उससे पहले आपके पास उसका बैकअप होना बहुत जरूरी है, अगर आपकी वो फाइल बहुत काम की है तो। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा कि डीएमसीए का जो पूरा पेज है उसे हम कहाँ से और कैसे कॉपी करेंगे।
लिंक दे दूंगा मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे, उसमें आप क्लिक करेंगे, आपको टाइमर में मतलब 15 सेकंड्स इंतजार करने की जरूरत नहीं है, जस्ट आपने कॉपी और पेस्ट करके उसे अपनी वेबसाइट में यूज कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा। ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।